वेलकम। आइए आज हम लोग देखेंगे agriculture zoology मतलब कृषि जंतु विज्ञान। कृषि जंतु विज्ञान में हमारा टॉपिक है beneficial insects, मतलब होता है लाभकारी या उपयोगी कीट। तो हमारे कोर्स में तीन उपयोगी कीट के बारे में दिया गया है, मधुमक्खी, honey bee, लाख कीट, लाख इंसेक्ट और रेशम कीट, सिल्क वॉर्म। Agriculture में हम लोग को, हम लोग इसका पालन को क्या क्या बोलते हैं? मधुमक्खी पालन को बोलते हैं apiculture, लाख कीट का पालन को बोलते हैं लाख कल्चर, और सिल्क वॉर्म रेशम कीट के पालन को बोलते हैं सेरीकल्चर। तो हम लोग को जंतु विज्ञान के अंदर ये सब के बारे में डिटेल से पढ़ना है। इसको हम लोग तीनों को एक प्रॉपर आउटलाइन है उसके अंतर्गत पॉइंट वाइज पढ़ते जाएंगे। तो सबसे पहले मैं एक आउटलाइन बताता हूँ, इसको नोट कर लो, इसके बाद से कंटिन्यू करना। आइए हम लोग हर एक इंसेक्ट का आउटलाइन देखते हैं। किसी भी कीट को पढ़ने से पहले हम लोग सबसे पहले उसका वर्गीकरण देखेंगे, मतलब उसका सिस्टमिक में कौन सा पोजीशन है। जो classification होता है ना, biological classification होता है, ऑर्डर, फैमिली, जीनस, स्पीसीज, यहाँ तक का हम लोग उसका देखेंगे classification. उसके बाद हम लोग क्या देखेंगे, वितरण, मतलब वो संसार में कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, कौन कौन से पेड़ पौधे में पा-, पाए जाते हैं, उसको देखेंगे। उसके बाद वो इंसेक्ट कितने कितने प्रकार के होते हैं, जैसे कि लाख का कीट अलग अलग पेड़ में पेड़ में पाए जाते हैं तो वो अलग अलग प्रकार के रहते हैं, जैसे कि रेशम, रेशम के भी अलग अलग पेड़ों में पाए जाने वाले को अलग अलग बोलते हैं। उसके बाद है बाह्य आकारिकी, मतलब उस इंसेक्ट का external morphology, मतलब बाहर से कैसा दिखता है, उसमें क्या क्या पाए जाते हैं, उसका सिर, पैर किस कितने भागों में डिवाइडेड है, ये सब चीज़ को देखेंगे। उसके बाद है जीवन का इतिहास, उसमें उस इंसेक्ट का इस तरीके से बनता है, जैसे कि एग, अंडा, फिर लार्वा, फिर प्यूपा, फिर एडल्ट, एडल्ट फिर एग देता है। इस तरीके से जो चीज़ को पढ़ते हैं ना, उसको बोलते हैं जीवन का इतिहास या life history. उसके बाद हम लोग लास्ट टाइम देखेंगे उस कीट का आर्थिक आर्थिक महत्व, जैसे कि apiculture में क्या उस किस चीज़ का आर्थिक महत्व है, हनी बी का तो शहद का, लाख वाले में लाख लाख कीड़ा क्या बनाता है तो लाख, सेरीकल्चर सिल्क सिल्क वाम क्या बनाता है तो कोसा बनाता है। इस तरीके से हम लोग एक एक इंसेक्ट को डील करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे, सबसे पहले मधुमक्खी का देखते हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं मधुमक्खी, honey bee. Honey bee का देखते हैं पहला नंबर पॉइंट, हम लोग आउटलाइन जो लिखे थे, पहला नंबर पॉइंट था वर्गीकरण। वर्गीकरण क्ला-, classification देखते हैं इसका। सबसे पहला नंबर classification का चीज़ है जगत या किंगडम, प्राणी एनि-, एनिमलिया। कौन से किंगडम में आता है हनी बी? तो प्राणी या एनिमलिया में आता है।
उसके बाद है उसके अंदर में क्या आता है, इस बीच में ना और भी चीज़ें रहते हैं, लेकिन वो आप लोग के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। आप लोग को वर्गीकरण लिखने के लिए आता है तो इतना ही लिखना, इतना ही क्वेश्चन आएंगे उसके, और बीच बीच का चीज़ उतना नहीं पूछा जाता। उसके बाद है संघ, फाइलम। फाइलम कौन सा फाइलम? आर्थ्रोपोडा, दोनों में वही नाम है। उसके बाद है वर्ग या क्लास, क्लास कौन सा है? इंसेक्टा। उसके बाद गण कौन सा है? हाइमेनोप्टेरा। उसके बाद वंश है, वंश मतलब जेनस, क्या है? एपिस। और जाति स्पेसीज क्या है? मेलीफेरा। ये और दूसरे दूसरे भी जाति का होता है, वो उसी में प्रकार आता है। मधुमक्खी का अलग अलग प्रकार का ना जाति अलग अलग होता है। इंडिका भी होता है, इंडियन भी। ये कौन सा है? यूरोपियन या इटालियन भी है। तो नॉर्मली वर्गीकरण लिखने के लिए आता है तो इतना लिख लेना, इतना पर्याप्त है। अब पॉइंट नंबर टू देखेंगे, है वितरण, distribution, कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। वैसे तो मधुमक्खी पूरे विश्व भर में पाए जाते हैं, तो उसमें मेन मेन है जो यूरोप में पाया जाता है, यूरोप में पाया जाता है उसको बोलते हैं एपिस मेलीफेरा। साइंटिफिक नेम कैसे लिखते हैं, ये कैपिटल में रहेगा, स्मॉल में रहेगा, और ऐसे अंडरलाइन कर देंगे। और भारत में पाया जाता है उसको बोलते हैं एपिस इंडिका। इस तरीके से दोनों का वैज्ञानिक नाम लिख लेना। अब इसके बाद हम लोग तीसरा पॉइंट देखेंगे। आइए हम एक टेबल में देखेंगे मधुमक्खी के पांचों प्रकार को। यहाँ पे पांच प्रकार मैंने लिखा हुआ है और बाकी सब चीज़ को भी एक एक करके देखेंगे। पहला है भारतीय मौना या भारतीय मधुमक्खी, इंडियन बी। दूसरा है यूरोपियन, यूरोपियन भी बोलते हैं, इटालियन भी बोलते हैं। इटालियन मधुमक्खी बोलेगा तो यूरोपियन ही है। तीसरा है छोटी या मरीमा भी बोलते हैं, छोटी या मरीमा मधुमक्खी, लिटिल बी। फिर है सारंग मधुमक्खी, रॉक बी। फिर है डंपर, डैमर बी, डंपर मधुमक्खी, डैमर बी। इसका वैज्ञानिक नाम है एपिस इंडिका। ये कहाँ भारत में पाया जाता है? ये यूरोप में पाया जाता है, यूरोप में ही है इटली। एपिस मेलीफेरा, इसका नाम है एपिस फ्लोरिया, इसका नाम है एपिस डोरसाटा, और इसका नाम है एपिस नहीं है ना, मेलीपोना इरेडिपेनिस है, इसको ध्यान रखना। अब इन पांचों में जो सारंग मधुमक्खी होता है ना, वो सबसे बड़ी होती है और सबसे ज़्यादा फेरोसियस मतलब भयानक, इसमें लिख लेना फेरोसियस या भयानक, बहुत बड़े बड़े मधुमक्खी होते हैं।
और आक्रमण कर देते हैं। और जो डंपर मधुमक्खी है ना, ये सबसे छोटी होती है, सबसे छोटी, इसको सबसे बड़ी और सबसे छोटी याद रखना। और ये सबसे छोटी शांत स्वभाव के रहते हैं, शांत स्वभाव। और, और क्या होता है इसमें ना, डंक नहीं होता है, स्टिंगलेस, स्टिंगलेस, ठीक है, डंक रहित। तो स्टिंगलेस है मतलब डंक नहीं मार सकते, लेकिन ये नहीं है कि काटती नहीं है। तो बाकी में बाकी लोग डंक मारते हैं और ये ऐसे मधुमक्खी है जो काटती है, बाइट्स, काटना लिख लेना। अब देखो आकार में यूरोपियन से छोटी होती है, भारतीय मौना इंडियन भी यूरोपियन से छोटी होती है और यूरोपियन भी भारतीय से बड़ी होती है। इन दोनों में कंपैरिजन करना है। अब छोटी लिखा है, छोटी ही होगी, लेकिन सबसे छोटी ये होती है, सबसे बड़ी ये होती है। अब तीसरा नंबर पॉइंट है पालन, डोमेस्टिकेशन। किनको किनको पाला जा सकता है? तो इंडियन भी को पाला जा सकता है, यूरोपियन भी को पाला जा सकता है, लेकिन इन दोनों में से आसानी से किसको पाला जा सकता है? तो इसको पाला जा सकता है, वो लास्ट पॉइंट में बताऊंगा। फिर है छोटी भी, इसका अर्ध पालन कर, करते हैं, मतलब पालन किया भी जा सकता है, नहीं भी किया जा सकता। उसके बाद सारंग भी है, उसका पालन नहीं कर सकते क्योंकि फेरोसियस होते हैं, और इसका भी पालन नहीं करते, बहुत छोटी होती है, उसका शहद का मात्रा मात्र 100 ग्राम प्रति वर्ष प्रति छत्ता, तो इसको पालने का कोई फायदा नहीं है। इस पॉइंट को देखते हैं, शहद की मात्रा, शहद की मात्रा भारतीय में होता है 8 से 10 किलो प्रति छत्ता प्रति वर्ष, यूरोपियन में सबसे ज़्यादा 50 से 60 किलो प्रति वर्ष, ये भी ज़्यादा, लेकिन इसको पाल नहीं सकते, ये 15 से 40, मतलब 40 तक दे दे रहा है, ये भी बहुत ज़्यादा है, भारतीय से तो ज़्यादा ही है, लेकिन उसका पालन नहीं किया जा सकता। कुल मिलाकर सबसे बेस्ट बोला जाए तो यही है यूरोपियन बेस्ट में। और इसका है छोटी में आधा से 1 किलो, इसका मात्र 100 ग्राम, बहुत कम है। अब लास्ट पॉइंट है स्वार्मिंग एंड एब्सकॉन्डिंग, किसको बोलते हैं? वृंदन व पलायन। जो पलायन करने की प्रवृत्ति होती है ना मधुमक्खियों में, मधुमक्खी क्या करती हैं उसका जीवन काल में अच्छे से पढ़ेंगे, एक छत्ता कंप्लीट हो जाता है उसके बाद ना वहाँ की रानी ना उड़ के चले जाती है दूसरे छत्ता बनाने के लिए। और तो सबसे ज़्यादा पलायन करने की प्रवृत्ति भी होता है भारतीय वाले में, और इसमें यूरोपियन वाले में कम होता है, इसमें कम होता है, इसमें ज़्यादा होता है भयानक वाले हैं, और इसमें कम होता है। तो अब इसके बाद हम लोग इसका बाह्य आकारिकी देखेंगे।
अब देखते हैं मधुमक्खी का बाह्य आकारिकी, external morphology. देखो ये बना है मधुमक्खी का चित्र, कैसा है। जो मधुमक्खी होता है ना, या कोई भी इंसेक्ट होता है, कोई भी कीट होता है, उसका शरीर तीन भाग में विभाजित होता है, हेड, थोरेक्स, एब्डोमेन। सिर, वक्ष, उदर। इतना को बोलेंगे सर, यहाँ तक को बोलेंगे वक्ष, और इधर को बोलेंगे उदर, पीछे भाग को। तो मधुमक्खी में ना सर में क्या क्या पाए जाते हैं? सर में पाया जाता है दो, हमारे जैसे आंख नहीं होता है, संयुक्त मतलब आंखों का समूह होता है, संयुक्त नेत्र या कंपाउंड आइज पाए जाते हैं मधुमक्खी में। कितने होते हैं? दो, दो संयुक्त नेत्र। और क्या पाया जाता है? एक जोड़ी एंटेनी, एक जोड़ी एंटेनी और माउथ पाया जाता है, मुख पाया जाता है। यहाँ पे जो एंटेनी होता है ना, वो किस प्रकार का होता है? ऐसे उस एंटेनी का भी अलग अलग प्रकार होता है। मच्छर में अलग पाया जाता है, अलग अलग कीट में अलग अलग पाया जाता है। ये इस तरीके से एल्बो शेप में है, एल्बो शेप में, इसको बोलते हैं एल्बो शेप। उसको एक प्रॉपर उसके लिए वर्ड है जेनिकुलेट, जेनिकुलेट एंटेनी बोलेंगे। और मुख, मुख भी अलग अलग कीटों में अलग अलग प्रकार का होता है। तो यहाँ पे चाबने व चाटने वाले मुख होते हैं, चाबने व चाटने वाला, क्या बो, क्या बोला उसको इंग्लिश में बोलते हैं चेविंग एंड लैपिंग टाइप, ठीक है। और वो मतलब यहाँ पे ना चूसने का काम आता है। और अब इसके बाद देखते हैं वक्ष। वक्ष में क्या क्या होते हैं? वक्ष में हर कीट में तीन पार्ट होता है, एक अग्रवक्ष होता है, एक मध्य वक्ष होता है, एक पश्च वक्ष होता है। तो अग्रवक्ष में जो टांग होता है ना, वो अग्र, मध्य, पश्च तीनों में दो दो पाए जाते हैं। मतलब अग्र में दो पैर अग्रवक्ष में रहेंगे। यहाँ पे सर दिख रहा है, लेकिन यहाँ मतलब ये वक्ष ही है, ये जो नीचे में दिख रहा है ना, पैर दिख रहा है, यहाँ से स्टार्ट सिर बस है यहाँ पर सर, वहाँ फिर बाकी इससे जुड़ा हुआ है ये टांग, तो ये अग्रवक्ष में पाया जाता है। और ये ये वाला जो टांग दिख रहा है, एक टांग एक टांग उस साइड में है, तो ये मध्य वक्ष में पाया जाता है। और जो पीछे में टांग दिख रहा है यहाँ तक वक्ष है, तो ये पश्च वक्ष का पैर है, पश्च टांग भी बोल सकते हैं।
और दो जोड़ी पंख पाए जाते हैं, विंग्स पाए जाते हैं। तो दो, दो जोड़ी है ना, वो अग्र वाले में नहीं पाए जाते हैं, मध्य और पश्च में पाए जाते हैं। एक एक, एक जोड़ी पंख मध्य वक्ष में और पश्च, पश्च वक्ष में पाए जाते हैं। अब तीसरा पार्ट है एब्डोमेन, उदर। उदर यहाँ पे छह खंड में विभाजित होता है, अलग अलग इंसेक्ट में अलग अलग रहता है, छह खंडों में विभाजित होता है। छह खंड लिख देना उदर के। उदर में एक चीज पाया जाता है स्टिंग, मधुमक्खी में, मतलब डंक। और एक चीज और पाया जाता है उसके वेंट्रल साइड में, अधर तल बोलते हैं, नीचे साइड में वैक्स स्केल्स, मोम, मोम ग्रंथि पाया जाता है इसमें, जिससे क्या मोम निकलता है। और जो हन, जो मधुमक्खी का छत्ता होता है ना, वो ना अंदर में शहद होता है, जो बाहर का जो रहता है ना उसी को बोलते हैं मोम। तो उसका उस वो कहाँ से बनता है, उसका सिक्रेशन यहीं से होता है, उसका स्रावण यहीं से होता है, वैक्स स्केल से। वैक्स ग्लैंड भी बोल सकते हैं, मोम ग्रंथि। स्केल्स मतलब सल्क, तो वे, मोम सल्क भी बोल सकते हैं, मोम ग्रंथि भी बोल सकते हैं। यहाँ पे पैर में एक चीज़ है, यहाँ पे ये वाला जो पैर होता है ना, सबसे पीछे वाला पश्च, पश्च टांग होता है, उसमें पोलन बास्केट पाया जाता है। यहाँ पर ये टांग है, इसमें पोलन बास्केट, पोलन बास्केट, इसको क्या बोलेंगे, पराग टोकरी। तो इतना एक्सटर्नल मतलब बनाने के लायक है external morphology, तो इतना बना देना काफ़ी है। और थोड़ा बहुत एक्सप्लेन कर देना, मैं जैसे जैसे बताया हूँ वैसे वैसे करके लिख लेना, एक बार वीडियो रिवर्स करके लिख लेना मैं क्या क्या बोला हूँ, कौन कौन सा क्या काम आता है करके। इसको मैं क्या बोला था, चबाने व चाटने वाले, चेविंग एंड लैपिंग। और जो ये मुख होता है ना, उसमें सक करने के लिए, चूसने के लिए क्या क्या काम आता है, तो प्रोबोसिस, जिसको बोलते हैं, जिसको बोलते हैं क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं प्रोबोसिस मतलब सूंड प्लस ग्लॉसी, ग्लासी ऐसे करके लिख सकते हो। ये दोनों मिला के रस को चूसने का काम आता है। इतना काफ़ी है। अब इसके बाद हम लोग उसका देखेंगे, life history देखेंगे, जीवन इतिहास देखेंगे, उसको अच्छे से समझना। जीवन इतिहास को देखने के पहले, life history को देखने के पहले हम लोग मधुमक्खी का सामाजिक जीवन भी देख लेते हैं। इसी पॉइंट के अंदर में ही लिखना, उसको अलग से पॉइंट मत बनाना। तो इसमें जो मधुमक्खी होती है ना, वो एक सामाजिक प्राणी होती है मनुष्य की तरह, बल्कि उससे भी ज़्यादा। तो इसमें ना उसका सामाजिक जीवन ना तीन कास्ट मतलब तीन जाति में विभाजित है, तीन वर्गों में। पहला है क्वीन, रानी, ड्रोन्स, नर मक्षिकाएँ, तीसरा होता है वर्कर्स, श्रमिक मक्षिकाएँ। तो जो रानी होती है ना, उसका काम क्या होता है, बच्चे पैदा करना और नया छत्ता का पूरा कॉलोनी बसाना। और जो ड्रोन्स होते हैं ना, नर मक्षिकाएँ, ये राजा का काम करते हैं, इसको राजा भी बोलते हैं। तो ये एक नहीं अनेक होते हैं। इनका काम होता है रानी के साथ मैथुन करना, सेक्स करना और बच्चे पैदा करना। उसके बाद फिर मर जाते हैं लोग। उसको हम लोग लाइफ साइकिल में अच्छे से देखेंगे कैसे कैसे होता है करके। और उसके तीसरे प्रकार है वर्कर्स, श्रमिक मक्षिकाएँ। इन लोग का का, काम क्या होता है, इन लोग के अनेक काम हैं, ये उपजातियों में विभाजित है। जैसे कि पहला है नर्स आया मक्खी, ये क्या काम करते हैं, तो रानी की देखभाल करते हैं, बच्चों का देखभाल करते हैं, अंडों का। वेंटिलेटर्स, वेंटिलेशन, वेंटिलेटर्स मतलब होता है संवहन, संवाहक, तो संवहन का काम करते हैं, अपने पंख को चलाते हैं और हवा देते हैं। क्लीनर्स मतलब सफाई करने वाले, मरे हुए अंडे, खराब अंडे, सड़े अंडे, मरे हुए मक्षिकाएँ, जो मर, जितने भी मर जा रहते हैं या कचरा वचरा रहता है छत्ते में, उसका साफ करते हैं। फोरेजिंग, ये इसका मुख्य काम है, भोजन संग्रहण करना, मतलब हमारे लिए मुख्य काम, काम है, क्योंकि शहद को हम लोग को खाना है। उसके बाद है कंट्रोलिंग, नियंत्रक, और होता है अन्य, अन्य सैनिक होते हैं जो रक्षा करते हैं। अन्य में यहाँ पे जो नियंत्रक, नियंत्रक क्या होते हैं, मधु मतलब एक एक छत्ता में ना एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होता है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स मतलब परिषद होता है, तो उसमें मेंबर्स होते हैं, उन लोग सबके ऊपर नियंत्रण करते हैं कौन अपना काम कर रहा है या नहीं कर रहा है।
अब हम लोग एक एक करके देखेंगे सबके बारे में डिटेल से। तो एक टेबल के फॉर्म में बना, टेबल से हम लोग स्टडी करते हैं क्या क्या क्वीन और ड्रोन्स और वर्कर्स, रानी, नर और श्रमिक। तो सबसे पहले उसका लिंग देखते हैं, किस प्रकार के प्राणी होते हैं लोग। जो पहला जो क्वीन होती है ना, रानी होती है, वो मादा होती है, ठीक है। और कैसी मादा होती है? फर्टाइल, बंध्य नहीं होती, फर्टाइल होती है। और जो नर होता है वो भी फर्टाइल होता है, फर्टाइल मेल नर होता है। और जो वर्कर श्रमिक होते हैं ना, इसमें याद रखना है बंध्य, बंध्य मादा होते, बंध्य मादा होती है, स्टेराइल फीमेल, ठीक है। दूसरा नंबर पॉइंट है जनन व विकास। जनन और विकास कैसे होता है, रिप्रोडक्शन एंड डेवलपमेंट। तो क्वीन का विकास निषेचित अंडों से होता है। दो प्रकार के अंडे पाए जाते हैं, निषेचित और अनिषेचित। तो निषेचित अंडों से होता है क्वीन का जन्म, और अनिषेचित अंडों से होता है नरों का जन्म, अनफर्टिलाइज एग से। और वर्कर्स का निषेचित अंडों से, फर्टिलाइज्ड एग से। तो ये दोनों में अंतर क्या हुआ? तो दोनों में अंतर एक चीज़ का होता है जिसको बोलते हैं रॉयल जेली। जो जब अपने लार्वा अवस्था में होते हैं ना, जब अपनी इल्ली अवस्था में होते हैं मधुमक्खी, तो उसको रॉयल जेली खिलाया जाता है, रॉयल जेली। तो ये क्या बनते हैं? मादा। कैसी मादा? क्वीन बन जाते हैं। और जब रॉयल जेली नहीं खिलाया जाता है तो कैसी मादा बनते हैं? वर्कर, श्रमिक बनते हैं। तो केवल एक रानी को ही मिल पाता है रॉयल जेली। और एक, अब इसके बाद संख्या देखते हैं, पूरे एक कॉलोनी में, एक छत्ते में रानी की संख्या एक होती है और उसका जीवन काल होता है पाँच साल। जीवन काल में, अपने जीवन काल में एक बार मैथुन करती है रानी। और जो नर की संख्या होते हैं एक छत्ते में दो सौ होते हैं, और उसका जीवन काल रानी से मैथुन करने तक का बस होता है। और जीवन काल में अच्छे से पढ़ेंगे कैसे कैसे डेवलपमेंट होता है। उसके बाद फिर वर्कर्स, वर्कर्स का संख्या फिक्स नहीं रहता, मतलब बहुत सारे रहते हैं, बहुत सारे पाए जाते हैं पूरे छत्ते में, जितने हम लोग को दिखते हैं ना वो सारे वर्कर्स होते हैं। और उसका जीवन काल फिक्स नहीं रहता है, मतलब अलग अलग उसमें चार पांच टाइप का देखें ना, सबका अलग अलग जीवन काल रहता है, इसलिए कोई फिक्स नहीं रहता है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा जीवन काल वाले होते हैं वो है पाँच साल इसका रानी का होता है। हाँ, आइए देखते हैं मधुमक्खी का जीवन इतिहास, life history. सामान्यतः एक कीट का, ठीक, किस तरीके से होता है उसका जीवन चक्र, ये उसका लाइफ साइकिल है, मतलब जीवन चक्र।
एक सामान्य कीट का जीवन चक्र होता है। एक मतलब अंडा, अंडा से क्या बनता है? लार्वा, लार्वा से प्यूपा, लार्वा मतलब इल्ली, फिर उसके बाद प्यूपी बनता है, उसके बाद फिर एडल्ट मतलब वयस्क बनता है, फिर वयस्क फिर से अंडा देता है। एक सामान्य कीट का इस तरीके से जीवन चक्र होता है। लेकिन यहाँ पर मधुमक्खी में विभिन्न जातियाँ पाई जाती हैं, तो जीवन चक्र उसका कुछ ऐसे बनता है। सबसे पहले ये अंडे हैं, अंडे से बन गया लार्वा, इल्ली, ये इल्ली है, फिर उसके बाद प्यूपी बना। तो जो, जो अंडा, अंडा से निकल के लार्वा बना, तो जो लार्वा, जो इल्ली रॉयल जेली को, रॉयल जेली को फीड किया है, रॉयल जेली को खाया है, वो क्या बनेगा? क्या बनेगी? वो रानी बनेगी। और जो नहीं खाया है वो राजा बनेगा और श्रमिक बनेगा। तो राजा को मैं बताया कैसे अंडे से, अनिषेचित अंडे से, और ये दोनों निषेचित अंडे से। तो अगर अंडा अनिषेचित रहेगा तो वो राजा बन जाएगा। अब ये राजा और रानी दोनों मैथुन करके रानी फिर अंडा देना प्रारंभ करती है, अपने जीवन काल में लाखों अरबों अंडे देती है। और राजा रानी से मैथुन करने के बाद राजा की डेथ हो जाती है। तो हम लोग इसका जीवन चक्र को एक एक करके पढ़ेंगे। सबसे पहले शुरुआत होता है वृंदन से, स्वार्मिंग से। एक छत्ता होता है, वहीं पर लाके हम लोग उस जीवन चक्र को छोड़ेंगे। ये मधुमक्खी का छत्ता है। मधुमक्खी लोग यहाँ हैं, अपना पूरा जीवन काल बिता दिए, वहाँ से हम लोग शुरू कर रहे हैं। अब यहाँ, यहाँ से उड़ के जा रहे हैं, मतलब वृंदन कर रहे हैं, स्वार्मिंग कर रहे हैं। तो यहाँ क्या होता है, इसको हम लोग एक एक पॉइंट करके देखते जाएंगे। उसके बाद फिर वापस वो वहीं पर फिर आ जाते हैं, मतलब ये लोग फिर से मतलब स्वार्मिंग करके अपने ही में नहीं आते हैं, स्वार्मिंग करते हैं, उसके बाद फिर मैथुन करते हैं, फिर बच्चे होते हैं, फिर, फिर आखिरी में एक वहीं पर आके छूटता है उन लोग का जो। तो इन पॉइंट्स पे हम लोग मधुमक्खी का, honey bee का लाइफ साइकिल, जीवन इतिहास, जीवन चक्र शुरू करते हैं। सबसे पहले जो मधुमक्खी है, रानी मधुमक्खी, वो वर्षा के ऋतु, वर्षा के ऋतु नहीं, बसंत ऋतु और शरद ऋतु। बसंत ऋतु जानते हो, ठंड के बाद, और शरद ऋतु वर्षा के बाद। तो इन दोनों ऋतुओं में ना जो रानी मधुमक्खी है वो नरों का पैदा करती है, नरों का जन्म करती है। और फिर उसके बाद ना इन लोग सब के सब एक किसी छत्ते में रह, रह रहे होते हैं। इन लोग सब के सब पलायन करते हैं, वृंदन करते हैं। फर्स्ट स्वार्मिंग, यहाँ से हम लोग शुरू करते हैं फर्स्ट स्वार्मिंग। तो शरद ऋतु में और बसंत ऋतु में नरों को लेकर, मतलब सभी मधुमक्खियों को लेकर रानी, उसमें ना कुछ ऐसा हार्मोन पाया जाता है, ये तभी इन लोग का कॉलोनी पूरा मतलब उन लोग ना रानी के साथ ही सब के सब जाएंगे। एक ऐसा हार्मोन पाया जाता है, आगे जाके पढ़ोगे। ये देखो रानी मधुमक्खी है, इसके साथ सब के सब सब के सब मधुमक्खी पलायन करेंगे, इसी को बोलते हैं फर्स्ट स्वार्मिंग। अब इन लोग दूसरे छत्ते में जाके पलायन कर लिए, नया छत्ता बनाएंगे, निर्माण करेंगे, उसमें रस ला के भरेंगे और क्या करेंगे, और क्या करेंगे, वहाँ बच्चे पैदा करेंगे। तो सेकंड स्वार्मिंग क्या होता है, पहला स्वार्मिंग क्या हुआ, यहाँ से नरों को लेके सभी पूरा कॉलोनी के लेके दूसरा छत्ता बनाना, इसको बोलते हैं फर्स्ट स्वार्मिंग। अब सेकंड स्वार्मिंग क्या होता है, जो पुराने छत्ते हैं, ऐसा तो नहीं है कि सब के सब चले गए, मतलब जितने जीवित रहते हैं सब चले जाते हैं, लेकिन यहाँ पर इन लोग कुछ अंडे छोड़ छोड़े रहते हैं। तो यहाँ जो अंडे हैं ना, उनका निषेचन होता है। अलग अलग प्रकार के अंडे होते हैं, अलग अलग प्रकार का निषेचन होता है। तो जिनको जिनको रॉयल जेली मिला रहता है, रॉयल जेली जो निषेचित अंडे से रहते हैं और रॉयल जेली खा रहते हैं जो लार्वा, उन लोग क्या बनते हैं, उन लोग रानी रानी बन जाते हैं, रानी मधुमक्खी बन जाते हैं। तो रानी मधुमक्खी नहीं, एक नहीं अनेक, मतलब कई सारे वो भी बन जाते हैं। लेकिन ना जो अंडा सबसे पहले निषेचित होता है ना, जो रानी मधुमक्खी का, जो मतलब जो लार्वा सबसे पहले मतलब मधुमक्खी बनती है, रानी मधुमक्खी, वो एक ऐसा ध्वनि निकालती है, उसका आवाज़ ही ऐसा रहता है कि ना उसका ना बाकी जो निषेचित होते रहते हैं ना रानी मधुमक्खी, वो सब मर जाते हैं। मतलब कुल मिलाकर एक छत्ता में सिर्फ एक मधुमक्खी, एक रानी मधुमक्खी रहेगी, बाकी सब मर जाएंगे, बाकी सिर्फ रानी मधुमक्खी मरेंगे, नर जीवित रहेंगे। इस तरीके इस तरीके से जो पहला छत्ता है उसमें अब पहले तो फार्मिंग कर चुके हैं, मतलब जो पहले रहने वाले थे यहाँ के जो आदिवासी थे, मतलब जो पहले यहाँ निवास करते थे, उन लोग चले गए। कहाँ चले गए, दूसरा छत्ता बना लिए। और यहाँ पे जो रहने वाले थे, जो इसका जो लार्वा जो निषेचित होकर रानी मतलब पूरा कॉलोनी बना ली है, उन लोग सेकंड स्वार्मिंग करेंगे। तो इन लोग नया छत्ता नहीं बनाएंगे, इन लोग अब जाएंगे नरों के साथ मैथुनी उड़ान करने के लिए। इसी को बोलते हैं सेकंड स्वार्मिंग।
अब तीसरा नंबर स्टेप में है न्यूप्चल फ्लाइट या मैथुनी उड़ान। तो नरों, यहाँ जो नर हैं उनके साथ जो रानी मधुमक्खी है एक ही है, वो नर के साथ जाएगी मैथुनी उड़ान कर, उड़ान करने के लिए। ये चीज़ होता है गर्मी के दिन में। और ये कब हुआ है फर्स्ट स्वार्मिंग? तो शरद या वसंत में। तो गर्मी के दिन में होगा मैथुनी उड़ान। तो जो रानी मधुमक्खी है वो राजा के साथ, नर मधु नर मक्खी के साथ मैथुनी उड़ान में जाएंगे। उन लोग उड़ते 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 वायु में उन लोग का मैथुन होता है। और क्या होता है, मैथुन के पश्चात जो नर मक्खी है वो जमीन में गिर कर मर जाता है। मादा मधुमक्खी जो रानी है वो फिर से आती है अपने आवास में, अपने छत्ते में, और अंडा देना शुरू करती है। इस तरीके से वो जीवन काल में सिर्फ एक बार मैथुन करती है। कब करती है? मैथुनी उड़ान में। उसके बाद फिर वो भी अंडा देगी। उसके बाद फिर क्या होगा, सब के सब चले जाएंगे, फिर उन लोग का स्वार्मिंग हो जाएगा। इसी तरीके से उन लोग पूरा छोड़ के चले जाते हैं। <clears throat> अब इस, अब अगला स्टेप है फर्टिलाइजेशन। अब रानी मैथुन करके आ गई है, अंडा देना प्रारंभ करेगी। अंडा का क्या होगा, निषेचन होगा। उसके बाद फिर क्या होगा, अंडा दे दी है, फिर निषेचन होगा। फिर उसके बाद जो लार्वा बनेगा वो क्या करेगा, किसी को रॉयल जेली मिलेगा, किसी को नहीं मिलेगा। तो इस प्रकार से तीन प्रकार के बन गए, वर्कर, क्वीन और ड्रोन्स। तीन प्रकार का जातियाँ बनाया बताया था ना, वही है लार्वा जो बन जाता है। अब उसके बाद यही स्टेप फिर से रिपीट होता है, जीवन चक्र, उसके बाद फिर फर्स्ट स्वार्मिंग, फिर सेकंड स्वार्मिंग, फिर न्यूप्चल फ्लाइट, फिर फर्टिलाइजेशन, फिर एग लेइंग, फिर लार्वी या डिम्भक बनना, इल्ली भी बोलते हैं, डिम्भक भी बोलते हैं। उसके बाद लार्वी के बाद क्या बनता है, प्यूपी, फिर मधुमक्खी, वर्कर, क्वीन, ड्रोन बन गए। उसके बाद फिर फर्स्ट स्वार्मिंग होगा। इस तरीके से उनका जीवन चक्र चलता है। समझ में आ गया, क्लियर हो गया। अब इसके बाद हम लोग आर्थिक महत्व देखेंगे। छठवां ले आज का लास्ट, लास्ट टॉपिक देखते हैं हमारा, आर्थिक महत्व, economic importance मधुमक्खी का। तो मधुमक्खी से हम लोग को क्या क्या प्राप्त होता है। पहला नंबर उत्पाद है हनी या शहद। दूसरा उत्पाद है बी वैक्स या मोम।
और किसमें सहायक होता है ये? ये उत्पाद नहीं है, पॉलिनेशन में, परागण में। कई प्रकार के पेड़ पौधे होते हैं ना, उसका परागण करता है मधुमक्खी। तो शहद में, शहद का संगठन क्या होता है, कंपोजिशन अठहत्तर प्रतिशत glucose, seventy eight percent glucose, six percent enzyme, glucose and fructose. Fructose important है, ग्लूकोज तो रहता ही है, ग्लूकोज के साथ फ्रक्टोज रहता है। शहद में कौन सा शुगर पाया जाता है, कोई बोलेगा तो फ्रक्टोज रहता है। और सिक्स परसेंट एंजाइम रहता है। मिनरल्स एंड साल्ट, मिनरल्स और साल्ट भी पाए जाते हैं, खनिज और लवण। और दूस हनी शहद जो है वो कौन इकट्ठा करते हैं, तो वर्कर्स, श्रमिकों द्वारा चूस कर इकट्ठा किया जाता है। ग्लोसा और ग्लोसी और प्रोबोसिस की मदद, ग्लोसी को ग्लो, ग्लासी ही बोलते हैं, प्रोबोसिस को सूंड बोलते हैं। इन दोनों की मदद से श्रमिक मतलब वर्कर, श्रमिक द्वारा इकट्ठा किया जाता है शहद। और जो मोम है ये कहाँ से प्राप्त होता है, तो इसको मैं बताया हूँ। मोम ग्रंथि, वैक्स ग्लैंड पाया जाता है, वैक्स स्केल्स पाया जाता है। कहाँ पे? उदर तल में, अधर किसके? उदर के ये ग्रंथि पाया जाता है, तो उसमें मोम पैदा होता है। और ये क्या चीज़ का काम आता है, तो जो शहद का छत्ता रहता है ना, उसका जो बाहर, तो इसी मोम से बना रहता है, इसी का डिपोजिशन होता है। अब हो गया हमारा आर्थिक महत्व खत्म हो गया। इस चैप्टर को क्लोज करते हैं। अगले चैप्टर में हम लोग देखेंगे अगला, अगला टॉपिक हम लोग का मतलब लाख कल्चर है और सेरीकल्चर है। तो उसमें लाख मतलब लाख कीट के बारे में पढ़ेंगे और सिल्क वॉर्म के बारे में पढ़ेंगे, रेशम कीट के बारे में पढ़ेंगे। Thank you.